जैपूर के चोड़ा रास्ता इसते तारकेश्वर महादेव मंदिर से रवाना हुई डिग्गे कल्यान जी माराज की लखी पदियात्रा डिग्गे कल्यान धनी की पदियात्रा के प्रती पिछले कई सालों से लोगों में क्रेज बढ़ा है लोग लाखों के संख्या में जैपूर, टौक, दोसा, सीकर और आसपास के इलाकों से पैदल चलकर डिग्य कल्यान जी के धाम पहुंचते हैं यहां सबसे पहले तारकेशवर मादेव मंदिर के दर्शन करते हैं इसके बाद मोती वूंगरे, इस्तित गनेशी के दर्शन कर चार दिन में डिग्य कल्यान जी पहुंचते हैं इस दोरान करीब 85 किलोमीटर का सफर त्या करते हैं जहां पर कल्यान धनी में दर्शन करते हैं इस दुरान रास्ते में धर्म प्रेमी लोग सधालूं के खाने पीने रहने की विवस्ता करते हैं सवेरे से ही डीजे के धुनों पर अलग अलग गाओं कोलोनियों से लोग डिगगी जाने के लिए नास्ते गाते पहुंचते हैं जए जए नास्ते हैं गज में पर देखने से तरी डिकली जी के पती आस्ता इस तरह से आप देख रहे हैं करने कंडवत करते हुए महां तक जाना जी सब आस्ता है वारे भारत की परंपरा है सानातन परंपरा है और मैं इस अफसर पर साभी बक्तों को भगवाद की आुट से कामना जेता हूं और यह कामना करता हूं और हमेशा हमेशा बदार हूं तो मुझे भूख से मिल रही हैं बहुत कोशी मिलती है आपने उसी में देखा होगा तीज का जब की जब सवारी निकली इसमें में आके जोड़ा था तो आशाए यही रहेगे कि आने वाले समय मैं से और ज्यादा पत्वी आत्राव मैं मैं जुर सकूं और लोग के बीच आके आपके साथ आपके साथ रहें कि कर दो यहां हर साथ कि वाती में वीदिफूर का तारीज़ की है